हमारी अपर बोडी का सुन्दर और सुडोल होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है जिसके लिए आज हम सरवांगासन करेंगे जिसे हर रोज प्रेक्टिस करने से हमारे बाल घने होते हैं, हमारे चेरे पे चमक आती है और हमारे कंदे फिट एन हेल्दी हो जाते हैं दोस्तो हलो फ्रेंड्स, मैं आशू पारिक आप सभी का योगा होलिब यूट्व चनल पर हर्दिक स्वागत करता हूँ सरवांगासन उन्हें बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिनके कंदों में बहुत जादा दर्द रहता है गर्दन में बहुत जादा दर्द रहता है और नीचे या उपर वाली कमर में बहुत जादा दर्द रहता है तो उनको ये प्रेक्टिस नहीं करनी है तो फिर बिना देर केवे स्टार्ट करते हैं आराम से पीठ के बल लेट जाएं, अपने मन को शांत रखना है, सबी विचारों को हटा देना है, गहरा सांस लेना है, जाने देना है, अब अपने मन को शांत होने के बाद, एक और गहरा सांस ले, अपने पेरों को धीरे धीरे हाथों को नीचे दबाते वे उपर उठाएं जितना आपसे हो उतना उठाएं जरूरी नहीं आपको इतना उठाना है एक बार में फिर वापिस से नीचे रख देना है एक और गेरा सांस भरना है और अपने पेरोगों धीरे धीरे करके उपर उठाना है धीरे धीरे उठाना है कोई जल्दबाजी ना करें वापिस से नीचे रख दें एक और गेरा सांस ले और अपने बोडी को हाथों को नीचे दबा कर उपर की तरफ उठाना है जितना आप से हो उतना करें, धीरे-धीरे करें, फिर इस पोजिशन में रोके रखें अपने आपको, फिर हलके-हलके सांस लेते रहें, रिलेक्स हो इक लेटे रहें, ध्यान रखें, अपके कमर में दर्द हो रहा है, तो इसको ना करें, एक और गेरा सांस बढ़ते हैं, और आराम से करें, रिलेक्स होके करें, पैरों को बिल्कुल सीधा रखें, अपनी बोडी को बिल्कुल सीधा रखें, बैलेंस करके रखें, एक से दो मिनिट आपको करना है, आराम-ाराम से करना है, कंदों के लिए बहुत अच्छा है, बालों के लिए बहुत अच्छा है, चेर में रक्त संत्रण अच्छे से होता है और हमारा दिमाग की मेमरी पावर बढ़ती है और अपर वोड़ी को अनेको फायदे होते हैं दोस्तों फिर सास बार छोड़ते हुए आराम से नीचे आ जाएं रिलेक्स होके नीचे आ जाएं कुछ देर शांत होके लेटे रहें और अप चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं ये वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा बुरा लगा क्या अच्छा लगा थैंक्स फो वाचिंग थैंक्यू दोस्तों